हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं आपकी विंटर वेकेशंस ओवर हो गई हैं और अब से आपको फिर से Worksheet करनी है और आज की Worksheet है नंबर 146 जो कि है दिनांक 16 जनवरी 2021 के लिए। और आज की Worksheet का सब्जेक्ट है English, जो कि आपकी टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड पर आधारित है। यह Worksheet है class 5th के लिए। यहाँ बच्चों आप अपना सेक्शन लिखेंगे, यहाँ अपना नाम और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। यह Worksheet आपकी बुक में दी गई यूनिट 8 और उसमें दिए गए चैप्टर द लिटिल बुली के बारे में है। तो बच्चों चैप्टर हम पहले पढ़ चुके हैं और इसके बारे में हम काफ़ी सारी Worksheet भी कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं आज की Worksheet में हमें क्या करना है। Good morning dear students, happy new year. Let us see what we have learned from the story The Little Bully. चलिए देखते हैं हमने कहानी द लिटिल बुली से क्या सीखा। तो आज की Worksheet में आपको ये चार क्वेश्चन करने हैं, A B C and D. तो क्वेश्चन नंबर ए है बच्चों, find the sentences phrases from the story which tell you the following. आपको कहानी में कुछ वाक्य या कुछ वाक्यांश ढूंढने हैं जिनसे हमें ये नीचे दी गई चीज़ों के बारे में पता लगता है। जैसे ए है हरी वॉज अ बुली, हरी एक बुली था। ये आपको कहानी में दिए गए किस सेंटेंस से पता लगता है? तो बच्चों कहानी जब आपने पढ़ी होगी तो उसमें दिया गया है he love to tease all the boys and girls who went to school with him. हमने कहानी में पढ़ा था कि उसे उसके साथ जाने वाले सभी लड़के लड़कियों को परेशान करना पसंद था। तो इससे हमें क्या पता लगता है? यही कि हरी वॉज अ बुली। तो इसी तरह आपको बाकी सेंटेंस भी पढ़ने हैं और अपनी कहानी से वो वाक्य निकालने हैं जिनसे हमें ये दी गई जानकारी पता लगती है। नेक्स्ट है Hari and his classmates went for an outing. तो ये हमें पता लगता है it so happened that the class went for a picnic to the seaside for a whole day. Next है बच्चों, Hari brought lots of things for lunch. Hari lunch में बहुत सारी चीज़ें लाया था। ये हमें कैसे पता लगा? There were 2 hard boiled eggs, 6 jam sandwiches, 3 pieces of bread and butter, a ginger cake and a bar of chocolate. तो जब हमने ये पढ़ा तो हमें पता लगा कि वो लंच में काफ़ी सारी चीज़ें लाया था। Next, Hari was badly injured. Hari बुरी तरह से घायल था। ये हमें कैसे पता लगा?
They pricked Hari till he was soon black and blue with their pinching. हमने पढ़ा था कि जब वो सी साइड पर वहाँ बैठा था तो पानी में रहने वाले काफ़ी सारे जानवर आए और उन्होंने हरी को परेशान किया, जैसे वो दूसरे बच्चों को बुली करता था और उसी दौरान वो बुरी तरह घायल हो गया था। तो बच्चों, इस तरह से आप करेंगे क्वेश्चन नंबर ए। अब चलते हैं आगे। A bully is a person who uses his her power to hurt others. तो बच्चों, बुली कौन होता है जो दूसरों को परेशान करता है, उन्हें हर्ट करता है। Let us imagine your best friend is bullying someone. तो आप सोचिए अगर आपका कोई दोस्त दूसरों को बुली करता है, would you support him or her? क्या आप उसको सपोर्ट करेंगे? क्या ऐसा करने में आप उसका साथ देंगे? How would you motivate him or her to be a good friend to everyone? आप उसको कैसे बताएंगे कि हमें दूसरों के साथ एक अच्छा दोस्त बनकर रहना चाहिए? तो बच्चों, इसमें आपको अपने विचार रखने हैं कि आप क्या करेंगे अगर आपका कोई दोस्त दूसरों को बुली करता है तो। तो बच्चों, ये आप आंसर खुद सोचेंगे और लिखेंगे, जैसे इस तरह से लिखा जा सकता है, no I would not support him, नहीं मैं उसकी मदद नहीं करूँगा, उसको सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं करूँगा इस चीज़ में। I would tell him that bullying someone is very bad, मैं उसे बताऊंगा कि दूसरों को बुली करना बहुत गलत है, बहुत बुरा है। We should help each other and we should be good to each other. हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, एक दूसरे के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए। If you bully others then they will never help you. अगर आप दूसरों को बुली करोगे तो कोई भी आपकी कभी भी मदद नहीं करेगा। जैसे हरी था, उसका कोई दोस्त नहीं बनना चाहता था, तो इसी तरह तुम्हारा भी कोई दोस्त नहीं बनेगा अगर तुम बुली करोगे तो। तो बच्चों, इस तरह से आप अपना आंसर सोचिए और कीजिए। अब चलते हैं next. Now fill in the blanks with the appropriate articles a, an और द। तो बच्चों, इसमें आपको आर्टिकल्स का यूज़ करना है और ये fill in the blanks complete करने हैं। आर्टिकल्स हम पहले पढ़ चुके हैं, तो आप उस वीडियो को भी दोबारा से एक बार देख सकते हैं और फिर ये कंप्लीट कर सकते हैं। तो देखते हैं बच्चों ये वाला question. One day Hari was playing in the school playground. तो बच्चों यहाँ पर आपको ए या द में से एक भरना था, तो यहाँ पर आएगा द। बच्चों हम ये पढ़ चुके हैं कि ए, एन और द कब कब यूज़ होता है। यहाँ पर द क्यों आया? क्योंकि हम जानते हैं हम स्कूल प्लेग्राउंड की बात कर रहे हैं, हमें पता है हम किस पर्टिकुलर चीज़ की बात कर रहे हैं। He saw a bird lying injured under a tree. उसने क्या देखा? उसने वहाँ पर एक पेड़ के नीचे एक पक्षी को देखा जो कि घायल था। Hari went near the bird and saw that one of its wings was damaged. Hari उसके पास गया और उसने देखा कि उसका एक पंख क्या है, डैमेज्ड हो चुका है, उस पर चोट लगी है। तो बच्चों यहाँ पर हमने देखा कि इससे पहले वाले फिल इन द ब्लैंक्स में आया था अ बर्ड, लेकिन यहाँ आया द बर्ड। ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों यहाँ पर हम जिस पक्षी की बात कर रहे हैं उसकी हम पहली बार बात कर रहे हैं और इस वाले सेंटेंस में हम जानते हैं कि हम कौन से पक्षी की बात कर रहे हैं जो हरी को एक पेड़ के नीचे गिरा हुआ मिला था। तो इसीलिए यहाँ पर द आया, क्योंकि हमें उस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में पता है जिसकी हम बात कर रहे हैं। अब नेक्स्ट है, Hari picked up the injured bird and took it to the medical room in his school. अब इसी वजह से यहाँ पर भी द आया है क्योंकि उसी पक्षी की हम बात कर रहे हैं। The nurse was surprised to see. जो नर्स थी स्कूल के मेडिकल रूम में वो हैरान हो गई ये सब देखकर। She applied a bandage on the damaged wing. उसने बर्ड के डैमेज्ड विंग पर, पंख पर एक बैंडेज लगाई। The nurse appreciated the kindness shown by Hari. Nurse ने हरी की सराहना की, इस कार्य के लिए उसकी सराहना की। द काइंडनेस आएगा, इसके सामने ए नहीं आएगा, द आएगा, क्योंकि काइंडनेस को क्या हम काउंट कर सकते हैं जो हम ए लगाए नहीं कर सकते, यहाँ द आएगा। And said you are a kind boy Hari. और उसने बोला कि तुम एक दयालु लड़के हो। तो बच्चों इस तरह से आपको ये कंप्लीट करना है। अब चलते हैं क्वेश्चन डी पर। Who am I? Tell my name by taking the help of picture hint. आपको यहाँ पर ये फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं और यहाँ दी गई पिक्चर्स की मदद से आपको बताना है कि जो ये वाक्य दिया गया है वो किसके बारे में है। I am the largest animal on earth. मैं धरती पर सबसे बड़ा जानवर हूँ, तो इसमें आएगा blue whale. I am the national aquatic animal of India. ये कौन है? डॉल्फिन। एक्वेटिक एनिमल बच्चों जो पानी में रहते हैं उनको एक्वेटिक एनिमल कहा जाता है। I can live up to 150 years. मैं 150 साल तक जिंदा रह सकता हूँ। इसमें क्या आएगा? इसमें बच्चों टॉर्टोइज आएगा, जो ये गलती से नीचे हो गया है, आप इसको ऊपर लिखेंगे, ऊपर वाले में क्या आएगा? टोर्टोइज आएगा। Next I have eight arms तो इसमें क्या आएगा? इसमें आएगा ऑक्टोपस। ये आप पिक्चर भी देख सकते हैं। तो बच्चों, ये आपको करने हैं। First one is blue whale, next dolphin, next tortoise और लास्ट ऑक्टोपस। तो बच्चों, इस तरह से आप ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट करेंगे। पहले आप सारे क्वेश्चन खुद करके देखेंगे और फिर अपने आंसर्स चेक करेंगे। अब देखते हैं बच्चों, अभिभावकों के लिए संदेश। पंद्रह जनवरी का दिन भारतीय सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। कौन सा दिन? पंद्रह जनवरी, मतलब जो कल का दिन था। हर साल की तरह कल भी यह दिन पूरे जोश के साथ मनाया गया। भारतीय सेना के गौरवशाली इतिहास से संबंधित कोई कहानी बच्चों के साथ साझा करें। तो बच्चों, आप अपने माता पिता से इसके बारे में चर्चा कर सकते हैं। तो ये अभिभावकों के लिए है कि वो आपको भारतीय सेना के बारे में और जानकारी देंगे। और बच्चों, Covid appropriate behaviour C A B message, इसका भी आपको ध्यान रखना है। क्या मैसेज है? Keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो बच्चों, कोविड से बचे रहने के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना है। तो आप ये अपनी Worksheet कीजिए और अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर सेंड कीजिए। Thank you बच्चों, have a nice day and take care.